हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं motilal oswal S and P B S E enhance value fund direct growth, और ये एक काफ़ी छुपा हुआ म्यूचुअल फंड है, बहुत किसी को इस म्यूचुअल फंड के बारे में जानकारी तक नहीं है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ कंप्लीट डिस्कस करूंगा कि motilal oswal S and P B S E enhance value fund direct growth पिछले एक महीने, छह महीने, एक साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएबी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक महीने, तीन महीने, छः महीने और या फिर एक साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें motilal oswal S and P B S E enhance value index fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या हम अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे। तो सबसे पहले इसकी रिटर्न की बात कर लेते हैं। तो इसने पिछले एक महीने में जो रिटर्न दिया वो सात पॉइंट सात छः परसेंट का रिटर्न है। छः महीने के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो छः महीने में छियालीस पॉइंट आठ सात परसेंट का रिटर्न है। एक साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो एक साल में इक्यानवे पॉइंट एक जीरो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है छियासठ पॉइंट जीरो पाँच परसेंट का। हम लोग एनएवी देखते हैं। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक में अपना demate account ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना रेफरल लिंक दिया है, आप वहां से आप स्टॉक में अकाउंट बना सकते हैं। आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तेईस रुपया ग्यारह पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया का रखा गया है और इसका फंड साइज है तीन सौ बयालीस करोड़ का। अब हम लोग बात कर लेते हैं, अगर इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो तीन महीने में आपका पैसा जमा होता पंद्रह हज़ार, आपको मिलता पंद्रह हज़ार सात सौ चौंतीस रुपया। छः महीने की बात करते हैं तो छः महीने में आपका पैसा जमा होता तीस हज़ार, आपको मिलता तैंतीस हज़ार पाँच सौ बिरानवे रुपया। एक साल की बात करते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता तिहत्तर हज़ार सात सौ संतावन रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख तीन हज़ार चार सौ तिरसठ रुपया होता है। छः महीने में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ नब्बे रुपया होता और एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ रुपया होता। अब अगर इसके अंदर होल्डिंग देखें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल थर्टी स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज देखते हैं तो पहला नाम आता है हिंडलको इंडस्ट्रियल लिमिटेड, जो कि है मेटल एंड माइनिंग के क्षेत्र में, Grasim limited construction, State Bank of India financial, oil and natural gas corporation limited energy, Indian oil corporation limited energy, Bharat petroleum corporation limited energy, Vedanta limited metal and mining, Hindustan petroleum corporation limited energy, GAIL India limited energy, Jindal steel and power limited metal and mining के क्षेत्र में है। अब यदि हम लोग होल्डिंग एनालिसिस को देखें तो इक्विटी पे है हंड्रेड परसेंट।
अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो एनर्जी पे है बत्तीस तैंतीस पॉइंट दो, फाइनेंशियल पे इकतीस पॉइंट नौ, मेटल एंड माइनिंग पे बीस पॉइंट चार, कंस्ट्रक्शन पे नौ पॉइंट पाँच और अदर्स पे है पाँच परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो नौ पॉइंट चार दो और इसका पीबी रेशियो है एक पॉइंट छः पाँच। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात करते हैं, अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको यहाँ पे पाँच सौ रुपये का करना होगा और अगर एसआईपी के थ्रू करते हैं तो मिनिमम एसआईपी आपको पाँच सौ रुपये का करना होगा। हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात कर लेते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग की बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। बात करते हैं motilal oswal S and P B S E enhance value index fund direct growth का। जो तीन महीने का फंड रिटर्न है वो है सत्रह का, छह महीने में अड़तालीस, एक साल में बिरानवे पॉइंट आठ और एनुअल एक सौ बत्तीस परसेंट का है। वहीं पे इस कैटेगरी का एवरेज रिटर्न यानी कि other index fund mutual fund का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में वो रहता है छियालीस पॉइंट आठ। यहाँ से देखा जाए तो लगभग डबल का जो है अंतर आपको देखने को मिलेगा। अगर आप अदर इंडेक्स सॉरी अगर आप इंडेक्स म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये एक अच्छा आपके लिए विकल्प बन सकता है, आप इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आप फिर आप अपना एसआईपी और लमसम को कंटिन्यू रखेंगे और इन फ्यूचर आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को बढ़ा सकते हैं। इसके आसपास अगर सिमिलर फंड्स हम लोग देखें तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है UTI Nifty 200 momentum 30 index fund direct growth, DSP Nifty 50 equal weight index fund direct growth, Bandhan Nifty 50 index fund direct plan growth, HDFC index fund Nifty 50 plan direct growth, Nippon India index fund Nifty 50 plan direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट थ्री आठ परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, अगर हम इन्वेस्ट किया हुआ पैसा पंद्रह दिनों के अंदर निकालते हैं, जिस डेट को आपका अलॉटमेंट हुआ है उससे पंद्रह दिन से पहले निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को। तो motilal oswal mutual fund total assist में इंडिया पे उन्नीस नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है उनतीस दिसंबर 2009 को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है उनचास हजार चौसठ करोड़ का। बात करते हैं motilal oswal S and P B I C enhance value index fund direct growth. ये एक अदर म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है motilal oswal mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है उनतीस दिसंबर 2009 को। राकेश शेट्टी अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है उनचास हजार चौसठ करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है तेईस रुपया ग्यारह पैसा। बात करते हैं motilal oswal S and P B S E enhance value index fund direct growth. ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। मिनिमम एसआईपी इसमें अमाउंट पाँच सौ रुपये का सेट किया गया और मिनिमम लमसम भी पाँच सौ रुपये का सेट किया गया है।
अगर आप जिस भी डेट को आपका म्यूचुअल फंड अलॉट हुआ है उस डेट के 15 दिनों के अंदर यदि आप अपना इससे पैसा निकालते हैं तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया motilal oswal S and P B S C enhance value index fund direct growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।